फ्रेंड मार्केट में जब से जियो आई है जियो लोगों की पहली पसंद बनी वी है क्योंकि जियो जब से आया है लोगों को अच्छे अच्छे प्लान मिल रहे हैं और जियो का नेटवर्क भी काफी अच्छा लोगों को मिला इसलिए लोगों की पहली पसंद जियो बन गई लेकिन फ्रेंट कुछ दिन पहले जब जियो ने आयू से चाज ला दिया तब लोगों की दूरी थोड़ी सी जियो से बढ़ गई लेकिन फिर भी लोगों की पहली पसंद जियो बनी रही लेकिन फ्रेंट एक बार फिर से जियो ने जटका दे दिया है अब सारे लोगों को परिशान होना पढ़ रहा है और सोचना पढ़ रहा है कि अब किया जाए हाला कि फिरेंट बता दे कि बोड़ा फॉन और आइडिया ने यहां पर बता है कि एक डिसंबर से उसके प्लान भी काफी महगे हो जाएंगे सबसे पहले Boda Phone और Idea ने यहाँ बताया था उसके बाद AirTail ने बताया था और अब जियो की तरफ से भी पूरी खबर आ रही है जिससे कि जियो के सारे यूजर काफी परिसान है फ्रेंट बता दे कि Boda Phone और Idea ने यहाँ पर मुख्य कारण जो बताया रेट बढ़ाने का उसका कारण बताया सरकार द्वारा वसूला जाने वाला AGR जिसके कारण की बोड़ा फोन और आडिया को अब रेट बढ़ाना पड़ेगा और उसने बताया है कि एक दिसंबर से उसके प्लान अब पहले से महगे हो जाएंगे हाला कि फ्रेंड बता दें कि बोड़ा फोन आडिया Airtail को ज़्यादा पैसा यहाँ पर देना है जियो को यहाँ पर सबसे कम पैसा देना है इसलिए पहले बोड़ा फोन आडिया ने रेट बढ़ाने की बात कही और उसके बाद Airtail ने भी अपने रेट को बढ़ाने की बात कही है फ्रेंड आपको बता दें कि कुछ दिन पहले ही सुप्रीम कोट ने बोड़ा फोन आडिया को AGR के रूप में 44,200 करोड रुपे 90 दिनों के अंदर बुक्तान करने को कहा है सुमबार कोई बोड़ा फोन आडिया ने टेरी प्लान मागा करने की बात कही उसके बाद Airtail ने भी अपने प्लान को मागा करने की बात कह दी जियो ने भी कहा है कि कुछ दिनों में उसके भी प्लान काफी मागे हो जाएंगे तो फ्रेंड इस तरह से जियो ने सारे कस्टमर को एक बार फिर से जटका दे दिया है हाला कि फ्रेंड जियो के प्लान कितने मागे होंगे यहाँ पर किसी तरह की कोई बात नहीं बताई गई है और किसी भी तरह का बात नहीं बताया गया कि कितना प्लान बढ़ने वाला है या कितना परसंटेज रेट महगा होने वाला है लेकिन इतना बता दिया है कि जियो का प्लान अब पहले से महगा हो जाएगा तो फ्रेंड आपको क्या लगता है कि जियो का प्लान पहले से कितना मह इसकार देम